अब आपको समझ में आया, कुछ समझ में आया? ये सारा खेल जो EVM का घोटाला है, ये JIO टावर से चलता है, ये जियो के नेटवर्क से चलता है। ये EVM जो हैक होती है वो जियो के कनेक्शन से होती थी। जब वहां से टावर ही उखाड़ डाले तो EVM कैसे हैक होती? ये सारा का सारा श्रेय जाता है मेरे भारत के अन्नदाता को कि वो कितने अजीम हैं। उन्होंने जरा सा कहा कि हम जियो का बाइकॉट करेंगे और देखो पंजाब में बीजेपी पानी पी गई, कुछ भी नहीं, अंडा जीरो जीरो सीट निकाली इसने। और अब वही बीजेपी वाले जो हलक फाड़ते थे, नहीं नहीं EVM में घोटाला नहीं होता, और कांग्रेस लगातार, पूरा भारत लगातार सन 2014 से कह रहा है कि EVM में घोटाला हो रहा है। तो नहीं, कोई घोटाला नहीं हो रहा, हम तो अपने बेस पे आ रहे हैं, मोदी जी अपने बेस पर आ रहे हैं, हम पूरे भारत को डिजिटल कर चुके हैं, जॉब दे चुके हैं। आज उन्हीं बीजेपी के टके टके के जो नेता हैं वो चिल्लम चिल्ली मचा रहे हैं कि पंजाब में EVM हैक कर दी गई। और सबूत क्या दे रहे हैं? भाई मेरे मोहल्ले वालों ने कसम खाई थी कि उन्होंने हमें वोट दिया, बीजेपी को वोट दिया, लेकिन हमें 9 वोट मिले, हमें 10 वोट भी नहीं मिले। हमारे मोहल्ले के 20 वोट थे, वो कहाँ गए? कैसा लगा, कैसा लगा जन्नाटेदार तमाचा मेरे भारत के अन्नदाता का? अभी तो देखते जाओ आगे आगे क्या होता है, ये तो अभी शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है। अब आप सोचेंगे कि पंजाब में शायद कांग्रेस ने बहुत अच्छे झंडे गाड़े होंगे जो वहां पर कांग्रेस जीत गई। नहीं, कांग्रेस ने वहां कुछ नहीं करा, बेनिफिट मिला है कांग्रेस को। वहां पर टोटल का टोटल जो काम करा है वो मेरे भारत के अन्नदाता ने, मेरे भारत के किसानों ने करा है। अब आप कहेंगे इन्होंने क्या काम करा है? इन्होंने JIO टावर उखाड़ फेंके, मेरे भारत के किसानों ने JIO टावर उखाड़ फेंके, JIO टावर का बाइकॉट करा, जियो नेटवर्क का बाइकॉट करा, और उसका रिजल्ट आपको देखने को मिला कि वहां पर इस बार कांग्रेस जीत गई।
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal news.